तो स्टुडेंट्स आप जानते हैं कि आज हम इनसे मिलने जा रहे हैं और बहुत सारे सवाल पूछेंगे कैसी तयारी रही होगी और मेरा ख्याल है कि अभी ये 25 एज से कम की हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर की जॉब इनकी लग चुकी है और साथ में मैं आपको एक और बा स्टुडेंट्स ही है अच्छा मेरे स्टुडेंट्स है ये तो बहुत अच्छा मेरे स्टुडेंट्स बहुत कमाल करने ये तो बहुत अच्छी बात है और आज बहुत सारी बात जानने को मिलें कि मैं स्टुडेंट्स आपके कमेंट्स भी पढ़ पा रहा हूं आपको जो क कुछ सवाल जो मैं पूछना चाहता हूं मैं पूछूंगा सबसे पहले मैम आपका स्वागत है हमारे चैनल पर कोचिंग तो आप हमसे पढ़ती हैं लेकिन इस प्लैटफॉर्म पर यूट्यूब पर सबके सामने जब आपका इंटरव्यू हो रहा है सब आपको देख रहे हैं आज आप पूरे मन से वो सारी बाते जो आपने स्ट्रेजी जो अपनाई थी जिसकी वज़े से आप आज हैं और आपका इंटरव्यू हो रहा है तो यह सारी बाते हैं आप हमारे स्टुइट्स को बताइए किसी ना-किसी तरीके से कहीं-ना-कहीं यह उनको जरूर है परेगा तो सबसे पहला सवाल मैं जो आपसे मैं पूछना चाहता हूं मैं वो यह पूछना चाहता हूं आपसे थोड़ी देर पहले बात हो रही थी, तो आपने बहुत कुछ बताया भी था, आप मुझे अपनी थोड़ा सा RPSC के बारे में तो मैं सब कुछ पूछूँगा या आपसे, हर एक चीज खंगाल लूँगा, हर इंफॉर्मेशन मैं आपसे पूछ लूँगा, लेकिन उससे पहल लाने में, मैं एक ब्रीफ आंसर आपसे चाहता हूँ कि आप उसको मुझे यह समझा दीजे, कि 10th तक की आपके एजुकेशन गाओं से थी, यह हम सब जानते हैं, तो उस 10th तक के एजुकेशन का कितना रोल रहा है आपके RPSC के रिजर्ट लाने में? जी सर, जैसा कि आपने बताया कि मैं ग्रामिट परिवेश से बिलॉंग करती हूँ, तो उस वक्त इतने सुरीदा हैं नहीं थी गाओं के अंदर, तो हम ट्रैवलिंग भी करते थे, तो कभी ट्रक में बैठके जाना है, कोई बस मिल रही है तो उसके थू जाना है, तो कैसे कि कैसे भी जा कि हम इस कुल में पढ़ना है, और टीचर से जा कि पूछने सर ये क्या चीज होती है, सर इसमें ऐसा हुआ तो ये कैसे हुआ तो स्टार्टिंग से एक मतलब बना हुआ था कि मुझे ये चीज सीखनी है, ये कैसे हो रहा है, ये सारी चीजे सीखने का था, जो कर सकते की जोगू